हेलो फ्रेंड्स, मैं Mrityunjay and you watching Tech India Learn. Friends, आज हम बात करने वाले हैं matrix ESS portal, employee self service जो पोर्टल है हम उसकी बात करने वाले हैं। तो एम्प्लॉय कैसे यूज़ करेंगे उसके बारे में आज मैं पूरा का पूरा इस डिस्प्ले में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप प्रॉपरली इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ESS जो है आप दो प्लेटफॉर्म पे यूज़ कर सकते हैं। पहला, आप जो भी आपके पास डेस्कटॉप या फिर विंडो है उस पर यूज़ कर सकते हैं वेब के थ्रू, और दूसरा जो है वो आप अपने मोबाइल ऐप के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं। तो मोबाइल ऐप के अपने अलग से एडवांटेज हैं और जो आप वेब पे यूज़ करते हैं उसको उसका अलग एडवांटेज है। आप वेब पे मोबाइल के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं और ऐप एक अलग प्लेटफॉर्म है ही। तो चलिए वन बाय वन दोनों चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। आप फ्रेंड्स, आज मैं एक यूज़र की बात करूंगा कि एक यूज़र अपने ESS में क्या-क्या कर सकता है। मैं एच ओ डीज़ के बारे में इसके नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करूंगा कि एच ओ डीज़ इसको किस तरीके से हैंडल करेगा। तो अभी बात हम करते हैं एक नॉर्मल यूज़र की। तो नॉर्मल यूज़र में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे आपको एक डैशबोर्ड पूरा दिखाई देगा, जिसमें यूज़र का पूरा अटेंडेंस, एक जो डैशबोर्ड है इसमें आप देख पा रहे होंगे पूरा अटेंडेंस होगा। उसके बाद उसकी जो भी शेड्यूलिंग है शिफ्ट से रिलेटिव वो चीज़ दिखाई देगा। ऊपर में दो ऑप्शन आप देख सकते हैं, जिसमें एक समरी है और सेटिंग ऑप्शन भी है, जहां से आप अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। पासवर्ड फर्स्ट टाइम आपको क्रिएट करना पड़ता है, तो वो पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है बहुत इजी सा मेथड है। मैं सबसे पहले इसको लॉग आउट यहाँ से कर देता हूँ। तो जैसे ही लॉग आउट हो जाता है तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे विंडो दिखाई दे रहा है। इसमें आपको नॉर्मली अपना यूज़र आईडी यहाँ पे डालना है। यूज़र आईडी जैसे ही डालेंगे उसके बाद आपको कुछ पासवर्ड में कुछ डालना नहीं है और नॉर्मली आपको एंटर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एंटर पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि आपसे ये पासवर्ड पूछता है। पासवर्ड यहाँ पे आप डालेंगे, जो भी आपको पासवर्ड डालना है तो यहाँ पर आप पासवर्ड डाल दीजिए। उसके बाद आपको वापस इसमें लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर आप वापस इसको लॉगिन कर लें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक डैशबोर्ड दिखाई दे रहा है, जिसमें आपका जो यहाँ पे अटेंडेंस है, उसके बाद शिफ्ट एंड शेड्यूल आप देख सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि अटेंडेंस से रिलेटिव यदि लीव बैलेंस है तो ये लीव बैलेंस का भी आपको शो हो रहा है यहाँ पे। और भी बहुत सारी डिटेल जो है यहाँ पे आपको शो हो रहा है, जैसे कि आ, कुछ पेंडिंग से रिलेटिव है। तो मैं वन बाय वन बाकी चीज़ों की बात करता हूँ, जो कि मैं अभी वेब पे बात कर रहा हूँ, मोबाइल ऐप की बात नहीं कर रहा हूँ।
तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर आपका प्रोफाइल है, यहाँ से आप इसमें इमेज को अपडेट कर सकते हैं। आप फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो इमेज आप यहाँ पे अपडेट करेंगे, जब आप हार्डवेयर यानी कि जो matrix की डिवाइस है वहाँ पे आप पंच करते हैं, वहाँ पे ये इमेज आपको शो होगा। तो यदि यहाँ से इमेज आप अपडेट कर देते हैं तो ये यहाँ से शो होगा। इमेज के जस्ट साइड में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपका नाम है और यूज़र आईडी है, तो इस पर आप यदि क्लिक करते हैं तो बाकी बहुत सारे प्रोफाइल की डिटेल यहाँ पे आपको खुल जाएगा। यदि एडमिन ने आपको राइट्स दे रखा है कि आप यहाँ पे बेसिक डिटेल अपना एडिट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप अपना सारा प्रोफाइल को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद इसमें बहुत सारे टैब है जिसमें आप देख सकते हैं जर्नल है, पर्सनल डिटेल है, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप वन बाय वन इसको चेक कर सकते हैं। आ, कुछ डिटेल जो है वो आप एडिट नहीं कर सकते हैं, जैसे कि आपके डिपार्टमेंट हो गया, ऑर्गेनाइजेशन, सेक्शंस, ब्रांच, तो इन सब चीज़ों को आप एडिट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके रिपोर्टिंग ग्रुप कौन से हैं, तो रिपोर्टिंग ग्रुप भी आपको यहाँ पे दिखाई देता है। चलिए हम दूसरी चीज़ों को देखते हैं। अब यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे है बेसिक डिटेल। अभी बेसिक डिटेल में यूज़र क्या-क्या देख सकता है, तो यहाँ पे मेनली रूप से बेसिक डिटेल में यूज़र अपना इवेंट चेक कर सकता है। इवेंट्स का मतलब आप समझने की कोशिश कीजिए कि आपने जो पंचेस किया है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, जो रॉ पंचेस होता है। अभी रॉ पंचेस भी बहुत सारे सिस्टम से आ सकता है, जैसे कि आपके लैपटॉप के थ्रू भी आ सकता है यदि पंच है, यदि राइट्स एडमिन ने दिया है तो। आ, दूसरा आपने मोबाइल से पंच किया है तो वो भी इवेंट्स में दिखाई देगा। यदि आपने डिवाइस से पंच किया है तो वो भी इवेंट्स में दिखाई देगा। मेनली इसका देने के पीछे रीज़न ये है कि आप इसको जान पाएंगे कि आपने पंच किया है तो आपका पंच जो है वो सर्वर पे आया है या नहीं आया है, तो यहाँ से वो चेक आप कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं हॉलीडे शेड्यूल, मीन्स कि आपके कंपनी में पहले से ही हॉलीडे शेड्यूल का एक पूरा का पूरा लिस्ट तैयार हो चुका है और वो लिस्ट अपलोडेड है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपका कब और कौन सा हॉलीडे है, तो ये हॉलीडे लिस्ट है। उसके बाद बात करें तो नीचे है बेसिक डिटेल, तो डिपेंड करता है कंपनी पे कि वो बेसिक डिटेल दिखाना चाहते हैं नहीं दिखाना चाहते हैं। सपोज कि एक यूज़र है कंपनी में और बाकी यूज़र का भी वो बेसिक डिटेल देख सकें, जैसे कि उनका डिपार्टमेंट, डेजिग्नेशन, उनका एच ओ डीज कौन है, तो ये सारे डिटेल यहाँ पे बेसिक डिटेल में देख सकते हैं। आप इसको हटा भी सकते हैं। अब आते हैं सेकेंड ऑप्शन, आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट से रिलेटिव है। तो टाइम मैनेजमेंट में बेसिकली आप देखेंगे पहला अटेंडेंस है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेली अटेंडेंस है। डेली अटेंडेंस में आप पूरा का पूरा अपना अटेंडेंस देखते हैं वन बाय वन, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि आपका स्टेटस प्रेजेंट है तो प्रेजेंट आएगा, एब्सेंट है तो एब्सेंट आएगा, इन टाइम आउट टाइम सारी डिटेल यहाँ पे आपको शो होगा।
अब बात करते हैं यहाँ पर बेसिक जो आपका अटेंडेंस समरी है वो आप अटेंडेंस समरी देख सकते हैं। वही जो आपकी मंथ का समरी बनता है कि टोटल प्रेजेंट डेज कितने हैं, टोटल एब्सेंट डेज कितने हैं, टोटल वीक ऑफ कितने हैं, तो इससे रिलेटिव आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगा। उसी तरीके से आप देख सकते हैं शिफ्ट एंड शेड्यूल जो आपको असाइंड है ऑलरेडी, तो यहाँ पे आप अपना देख सकते हैं शिफ्ट एंड शेड्यूल। और आखिरी जो मेन चीज़ है इसमें वो है आपका अटेंडेंस करेक्शंस। फ्रेंड्स यहाँ पे अटेंडेंस करेक्शन यूज़र भी कर सकता है, एचओडीज भी कर सकता है और एडमिन भी कर सकता है। ये तीन अलग अलग चीज़ हैं जो इसको आ, कर सकता है। बेसिकली मैं अब अभी एक यूज़र की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप अटेंडेंस करेक्शन किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स मेन जो है इसमें है आपका अटेंडेंस करेक्शन, और अटेंडेंस करेक्शन के अपने अलग बेनिफिट हैं। सपोज कि यूज़र जो है वो अपना पंच करना भूल जाता है आ, किसी भी कारण से, तो वो अपना अटेंडेंस करेक्शन अप्लाई कर सकता है। फ्रेंड्स अटेंडेंस करेक्शन का मतलब सिर्फ एक पंच से रिलेटिव नहीं होता। आप अटेंडेंस करेक्शन जो है वो मल्टीपल टाइप से आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे कि आपको शिफ्ट करेक्ट करवाना है तो शिफ्ट करेक्ट के लिए भी आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं यहाँ से। और यदि आपका वीक ऑफ से रिलेटिव कुछ ऑलरेडी प्लान्ड हो रखा है और आप चाहते हैं कि वीक ऑफ को नॉर्मल डे में कन्वर्ट करवाना है तो आप यहाँ से उसका भी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, वीक ऑफ के लिए भी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। और उससे रिलेटिव बहुत सारे जो आप अटेंडेंस करेक्शन में देख सकते हैं कि रिक्वेस्ट आप डाल सकते हैं। तो अटेंडेंस करेक्शन एक बहुत अच्छा फीचर है जो कि इंडिविजुअल यूज़र यूज़ कर सकता है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि किसी भी तरीके का यदि यूज़र एप्लीकेशन अप्लाई करता है तो वो अप्रूवल के लिए जाता है। अप्रूवल के लिए उनके एचओडीज़ के पास जाएगा। और मैं आपको बता दूं इसका आप एक जो अलर्ट सिस्टम है वो भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें ईमेल नोटिफिकेशन आपके एचओडीज़ को जाएगा। जैसे ही आपने अटेंडेंस करेक्शन अप्लाई किया है, एचओडीज़ को एक मेल चला जाएगा अटेंडेंस करेक्शन का। यदि एचओडीज़ ने अप्रूव कर दिया तो आपको भी एक मेल आ जाएगा कि आपका अटेंडेंस करेक्शन अप्रूव हो गया है, और आप उसका इम्पैक्ट अपने अटेंडेंस में भी देख पाएंगे कि आपका अटेंडेंस जो है वो प्रॉपर पोस्ट हो गया है। तो अटेंडेंस करेक्शन के बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं नेक्स्ट आपका लीव से रिलेटिव, यानी कि लीव मैनेजमेंट के रिलेटिव। तो लीव मैनेजमेंट में बेसिकली मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले है लीव बैलेंस। अभी एक यूज़र बार-बार अपना लीव बैलेंस आ, पूछने के लिए नहीं जाकर वो खुद अपने पोर्टल पे जाके यहाँ पे चेक कर सकता है। तो लीव बैलेंस पे उसको क्लिक करना है, इजीली जो भी लीव टाइप्स हैं उनके बैलेंस यहाँ पे उनको दिखाई देगा। और उसके बाद मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर है सेकेंड ऑप्शन जो आप देख पा रहे होंगे, लीव एप्लीकेशन। अभी लीव एप्लीकेशन में आपके जितने भी टाइप्स ऑफ लीव हैं यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। लीव टाइप की बात करूँ तो यहाँ पर paid leave, sorry paid leave, unpaid leave और आ, उसके बाद यहाँ पे ओडी अप्लाई करने का ऑप्शन भी आपको मिलता है, यहाँ पर कॉम्पअप से रिलेटिव भी अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है। तो ये तीन तरीकों का लीव है जो आप यहाँ से अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। एच ओ की बात करूँ तो जितने भी आपने लीव अप्लाई किया है वो एच के पास सबसे पहले अप्रूवल के लिए जाएगा। यदि अप्रूव हो जाता है उसके बाद ही ये आपको आ, इसका यहाँ पे जो भी इम्पैक्ट आना है वो दिखाई देगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको एग्जांपल के तौर पे सबसे पहले एक लीव कैसे अप्लाई करना है वो बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको लीव एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। लीव एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आप नॉर्मली यहाँ पर जो डेट है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। आप साइड में देख सकते हैं कि आपकी यहाँ पे अटेंडेंस को फ़िल्टर करने का भी ऑप्शन है कि आप यहाँ से अटेंडेंस को भी फ़िल्टर कर सकते हैं, जिसमें आपका पूरा अटेंडेंस यहाँ पे दिखाई देगा किस दिन आप एब्सेंट है, किस दिन प्रेजेंट है। तो आप यहाँ पे भी नॉर्मली क्लिक करके उस डेट को पिक कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग जो भी लीव टाइप है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे रीज़न डालने का ऑप्शन है, तो यहाँ पर किस कारण से आप लीव अप्लाई कर रहे हैं वो आप रीज़न यहाँ पे डाल सकते हैं और देन आपको कुछ नहीं करना है, आप सबमिट पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो लीव है यहाँ पे पेंडिंग में दिखाई देता है। अभी ये पेंडिंग में इसलिए क्योंकि ये लीव आपका अप्रूव नहीं हुआ है। जैसे ही ये लीव अप्रूव हो जाएगा आपका यहाँ पेंडिंग से हट जाएगा और ये अप्रूव वाले सेक्शन में दिखाई देने लगेगा। सपोज कि आपने लीव अप्लाई कर दिया है और अप्रूव भी हो गया है और आप चाहते हैं कि लीव को कैंसिल करना है, तो आप यहाँ से कैंसिलेशन का भी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। यदि आपने लीव अप्लाई किया है और अप्रूव नहीं हुआ है और उस लीव को हटाना है, आपको अप्रूवल भी नहीं भेजना है, तो आप यहाँ से नॉर्मली इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये इस अटेंडेंस सिस्टम का यूज़ कर सकते हैं। अभी आप यदि पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो पासवर्ड चेंज करने के लिए ऊपर डैशबोर्ड पे ऑप्शन मिला हुआ है सेटिंग ऑप्शन, तो सेटिंग ऑप्शन का भी यूज़ करके आप यहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इस अटेंडेंस सिस्टम को फुल्ली यूज़ कर सकते हैं और किसी भी तरीके का कोई भी अटेंडेंस से रिलेटिव आपको प्रॉब्लम आता है तो आप जो मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में नंबर शेयर कर रहा हूँ, आप हमें बता सकते हैं। आ, मैं आपको जहाँ तक होगा इसका हेल्प करूँगा आपको। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आ, जो कि मैंने एक छोटा सा ट्रेनिंग सेशन आपके लिए रखा था आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और किसी भी तरीके का कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट ज़रूर कीजिए। Thanks for watching this video.